Hello and welcome to Unacademy. क्या हाल चाल है आप सभी के? क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? Okay, well done well done. चलो तो शुरुआत करते हैं आज के session की। आप जानते हैं अनअकैडमी आज इंडिया में UPSC CSE की तैयारी का सबसे बड़ा platform है। आ, मेरे साथ साथ आपको इंडिया के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा। ये lakshya 2023 है, oceanography हमारी चल रही है। मैं फिर से बोल रहा हूं, दो चीजें हमेशा ही बोलूंगा, आपका सेल्फ नोट्स होना चाहिए, सेल्फ खुद का नोट्स यानी कि हैंड रिटन नोट्स, तभी आप इस मेरी क्लासेस का बेस्ट यूटिलाइजेशन कर पाओगे, और रेगुलर रिवीजन। फिर देखना geography और एनवायरनमेंट किस तरीके से आपके लिए चुटकियों का खेल हो जाएगा। तो मेरा नाम है Naveen Tanwar, eight year teaching experience है, सिक्स टाइम मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का एडिटर रहा हूँ, geography से मास्टर्स, यूजीसी नेट जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूँ, online teaching experience more than three thousand hours से ज्यादा है। उसके साथ ही ये मेरा टेलीग्राम चैनल है Unacademy underscore Naveen Tanwar, इसी पे आपको मेरी सभी क्लासेस के पीडीएफ, आने वाली क्लासेस के नोटिफिकेशन, सब्सक्रिप्शन लेना है, एडमिशन लेना है, उससे पहले कोई बात करनी है, कोई डाउट है, मुझे इधर मैसेज करके आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और अनअकैडमी ऐप पर कम्युनिटी फीचर्स में रेगुलर अपडेट्स के लिए आप मुझे फॉलो कीजिए। उसके साथ ही साथ ये 27 अक्टूबर से 2023 के लिए बाइलिंगुअल बैच लॉन्च हो चुका है। 2020 और 21 का रिजल्ट देख सकते हैं, जबरदस्त रिजल्ट है। और 2022-23 में <coughs> सॉरी, आप में से बहुत सारे बच्चे इधर होंगे। अगर आप सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं जनरल स्टडीज का, आपके पास दो विकल्प है, प्लस और आइकॉनिक। प्लस में अगर आपने 18 महीने का सब्सक्रिप्शन लिया 67,000 वाला, मेरे रेफरल कोड NAVEEN1 के बाद ये आपको पड़ने वाला है 61,000 में। सेम ऐसे ही आपको आइकॉनिक अगर आप लेते हैं 18 मंथ का 94,000 के आसपास वाला आपको पड़ेगा 85,000 में। और आप कॉम्बो भी ले सकते हैं जिसमें जीएस और ऑप्शनल दोनों की तैयारी कर सकते हो। तो कॉम्बो में क्या होगा, कॉम्बो में जीएस भी है प्लस आपका ऑप्शनल भी है। और मैं ज्यादातर बच्चों को रिकमेंड करता हूं कि आप कॉम्बो सब्सक्रिप्शन पे ही जाइए। अगेन मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 यूज करोगे तो आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल 18 महीने का आपने प्लस कॉम्बो लिया 79,000 वाला, 71,000 के आसपास पड़ेगा आपको। सेम अगर आपने आइकॉनिक लिया 99,000 वाला आपको 89,000 में पड़ेगा। शर्त यह है कि रेफरल कोड NAVEEN1 ही अप्लाई होना चाहिए। ऑप्शनल आपका कोई भी हो, देखो कोई भी ऑप्शनल हो, कोई भी मीडियम हो, आप मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 अप्लाई कर सकते हैं।
History, geography, PSIR, Hindi literature, anthropology, agriculture, sociology, ये सारे ऑप्शनल चल रहे हैं अनअकैडमी पे, मैथमेटिक्स भी चल रहा है। तो आप क्या कर सकते हैं, एक साल, 18 महीने, 24 महीने, 36 महीने कोई भी लीजिए। अगर आप एक साल का लेते हैं 30,000 वाला, ये 27,000 में पड़ेगा मेरे रेफरल कोड NAVEEN1 के बाद। और अगर भूगोल आपका वैकल्पिक विषय है देन तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, मैं खुद ही पढ़ा रहा हूं अनअकैडमी पे, मेरा बैच चल रहा है। जिन बच्चों को सी सेट में प्रॉब्लम है, मात्र मात्र आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आज रात तक आप NAVEEN1 रेफरल कोड यूज करके सी सेट का अलग से बैच ज्वाइन कर सकते हैं। और इसमें 20 प्रैक्टिस टेस्ट भी मिलेंगे, मैथ्स, रीजनिंग, कॉम्प्रिहेंशन सब सिखाया जाएगा आपको इसमें। और ये कंप्लीट शुरू हो चुका है, इसमें पार्टिसिपेट करके आप एक्साइटिंग गिफ्ट्स और बहुत सारे रिवार्ड्स जीत सकते हैं। तो अनअकैडमी सिविल सर्विसेज चैंपियनशिप होगा ये 13 नवंबर के दिन सुबह 11 बजे, पार्टिसिपेट करना। फोर करोड़ चालीस करोड़ रुपए का स्कॉलरशिप पूल है। IAS ऑफिसर से मिलने का मौका भी मिल सकता है अगर आपकी रैंक अच्छी रही तो। और जो बच्चे एक बार के में फीस नहीं दे सकते, लोन के जरिए ईएमआई में भी चुका सकते हैं। और ये देखो चार हजार तीन सौ चौसठ रुपये में आपको सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। और उसके साथ साथ मेंस टेस्ट सीरीज है, 25 से ज्यादा टेस्ट है आपके इसमें। आप 2023 वाले बच्चे जो भी टारगेट कर रहे हैं उनके लिए महत्वपूर्ण है। 2022 में भी आप देख सकते हो हमारी टेस्ट सीरीज में से 79 में से 57 क्वेश्चंस थे। तो शुरुआत करते हैं oceanography, समुद्र विज्ञान। तो बताइए क्या पोजीशन है आप लोगों की? <clears throat> Very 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 good good afternoon. बच्चे कह रहे हैं सर आपकी आवाज थोड़ा चेंज लग रहा है, अभी थोड़ा सा कोल्ड है, कोई दिक्कत नहीं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है ना। क्लास की गुणवत्ता पर मेरी आवाज का कोई असर नहीं पड़ेगा, ठीक है। चलो तो समुद्र विज्ञान हम पढ़ रहे हैं बेटा, 2 से 3 क्वेश्चन आने हैं, है ना। 2 क्वेश्चन तो मिनिमम है, 2 क्वेश्चन तो UPSC प्रीलिम्स में मिनिमम है ही है। तो ये मान के चलो हमारा पूरा जो geography रहेगा, geography से 10 से 11 क्वेश्चन रहते हैं। मेरा पूरा कोशिश रहेगा कि आपका अगर 10 क्वेश्चन आते हैं तो 10 से 10 ठीक हो। अगर 10 किसी बच्चे का नहीं भी हो पाता तो मैं किसी भी कीमत पे मैं नहीं चाहूंगा कि मेरा कोई भी बच्चा 80% से कम स्कोर में रहे। यानी कि 10 में से 8 क्वेश्चन तो आपके ठीक होने ही होने हैं इसी क्लास से। सेम एनवायरनमेंट में भी ऐसा ही होगा। तो geography और एनवायरनमेंट से 25 से 30 क्वेश्चन आने हैं और मेरा टारगेट है इस बार हमारी क्लास से 20 प्लस क्वेश्चन ठीक हो सभी बच्चे के, है ना। अगर 25 से 30 क्वेश्चन में से आपने 20 क्वेश्चन सिर्फ मेरी ही क्लास से सॉल्व कर दिए सिर्फ मेरी क्लास से। बाकी तो अभी हिस्ट्री बचा है, पॉलिटी बचा है, इकोनॉमी बचा है, साइंस टेक बचा है, करंट अफेयर बचा है, कर ही लोगे यार, है ना। बीस तो मैं ही करा दूंगा आपके, टेंशन मत लेना। बस ध्यान रखना, मैं रोजाना बोलता हूं, हाथ से खुद के बनाए हुए नोट्स बनाना, पीडीएफ कलेक्टर नहीं बनना, अपने को डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर बनना है। एक काम तो हैंड रिटन नोट्स होंगे और डेली बेसिस पे उसका रिवीजन होगा। ओके, तो चलो चलिए शुरू करते हैं। कल उस दिन लास्ट क्लास में हम देखने हमने प्रमुख महासागरीय उच्चावच देख लिए थे। ओके, आज हम देखेंगे लघु महासागरीय उच्चावच। आपसे एक प्रश्न पूछ लेता हूं, एक प्रश्न पूछ लेता हूं। चलो आगे बढ़ने से पहले आप मुझे बताइए, महासागरीय उच्चावचों में सर्वाधिक क्षेत्र पर पर विस्तृत है। पहला महाद्वीपीय मग्न तट, दूसरा मग्न ढाल कॉन्टिनेंटल कॉन्टिनेंटल शेल्फ कॉन्टि या कॉन्टिनेंटल स्लोप, ओके, तीसरा कॉन्टिनेंटल राइज महाद्वीपीय उभार कॉन्टिनेंटल राइज, और नंबर चार, नंबर चार है गहन सागरीय मैदान, गहन सागरीय मैदान अबेसल प्लेन। सबसे ज्यादा क्षेत्र पर क्या है? ज्यादातर बच्चों का जवाब आ रहा है चार। सोच लो, समझ लो। चलो बच्चों ने जवाब दिया चार, ठीक। अब मुझे यहीं से दूसरा क्वेश्चन, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता हूं, सर्वाधिक ढाल कहां मिलता है? सेम बताओ, एक दो तीन चार। सॉरी।
किधर मिलेगा सबसे ज्यादा ढाल? सबसे ज्यादा ढाल किधर मिलेगा? बच्चों का जवाब आ रहा है मग्न ढाल पर। ओके, तीसरा क्वेश्चन सुन लो, तीसरा क्वेश्चन, तीसरा, ये क्वेश्चन नंबर वन था, ये क्वेश्चन नंबर टू था, क्वेश्चन नंबर थ्री बताना मुझे। सबमराइन कैनियन का सर्वाधिक विस्तार कहां मिलता है? बताओ किधर मिलता है कैनियन? कैनियन किधर मिलेगा? इसको ए मान लो, this is A, this is B. एक सेकेंड रुको भाई, है ना, इसको थोड़ा सा नाम चेंज कर देंगे तो आपको जवाब देने में आसानी रहेगी। बी सी डी। कैनियन कहां मिलेगा आपका? सर्वाधिक विस्तार कैनियन का किधर है? बी। ओके, सोच लो। अब अब एक और स्टेटमेंट मैं पूछता हूं, एक और स्टेटमेंट पूछने वाला हूं, थोड़ा सोच समझ के जवाब देना। सुन लो, एक और स्टेटमेंट पूछूंगा मैं अभी। एक और स्टेटमेंट है मेरे पास, इसका आपने बी सोच समझ के जवाब देना। आपने इसका जवाब बी दिया है, ध्यान रखना, आपका ही जवाब है बी, आपका जवाब बी है। अगला प्रश्न देखो, क्वेश्चन नंबर चार, जलमग्न कैनियन, वही सबमराइन कैनियन का विस्तार केवल महाद्वीपीय ढाल पर मिलता है। यस और नो? दो जवाब, दो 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 जवाब। क्यों भाई? <clears throat> ये भी ये भी स्टेटमेंट हो सकता है UPSC का, ये भी स्टेटमेंट हो सकता है।
और इस प्रश्न का जवाब है नो। देखो, सबसे ज्यादा विस्तृत फॉर्म में वो हमें स्लोप पे मिलेगी, लेकिन मग्न तट पर भी वो देखने को मिलती है, मग्न तट पर भी मिलेगी, मग्न तट पर भी मिलेगी। यस यस, ध्यान रखना। एक और स्टेटमेंट, एक और स्टेटमेंट सुनते चले जाओ, क्या दिक्कत हो गई? इस क्लास में ही रटाएंगे भाई आपको, है ना, क्लास में ही रटाऊंगा इस बार मैं आपको geography. मैंने बोला था ना, आपके खून में उतार देंगे इस बार geography को। बताओ, स्टेटमेंट नंबर फाइव, महाद्वीपीय मग्न तट उन स्थानों पर अधिक चौड़े होते हैं जहां तट पर वलित पर्वत श्रृंखलाएं श्रृंखलाएं पाई जाती है। जवाब दीजिए, यस और नो। क्यों? क्या है आपका नो? अच्छा, आपने जवाब दिया है मुझे नो, याद रखना आपका ही जवाब है नो, आपका ही जवाब है नो। <clears throat> आ जाओ, come on come on come on India, come on India. एक और, अब एक क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट एक और स्टेटमेंट मैं आपके सामने लिखता हूं, वन वन मोर स्टेटमेंट, एक और स्टेटमेंट सुनो। मैं आपको कहता हूं दक्षिण अमेरिका, साउथ अमेरिका जिसको आप बोलते हो, साउथ अमेरिका का पूर्वी तट इसके पश्चिमी तट से अधिक संकरा है, नैरो। यस और नो? क्या मानना है आपका, बताओ। कुछ यस वाले हैं, कुछ नो वाले हैं। फंस गए बरखुदार, है ना, फंस गए भाई। दक्षिण अमेरिका का पूर्वी तट इसके पश्चिमी तट से अधिक संकरा है। बनाते हैं दक्षिण अमेरिका, है ना, दक्षिण अमेरिका बनाते हैं भाई ये लो, ठीक है। दिस इज दक्षिण अमेरिका, ओके। इधर अटलांटिक महासागर और इधर प्रशांत। ये इसका कौन सा तट है? ये इसका पूर्वी तट है, पूर्वी, और ये इसका पश्चिमी तट है। लेकिन पश्चिमी तट, ये पूर्वी तट। लेकिन यहां एक समस्या है भाई, इधर यहां से लेके एक पर्वत श्रृंखला फैली हुई है जिसका नाम है एंडीज, एंडीज पर्वतमाला, एक वलित पर्वत है, वलित पर्वत है। तो अब आप खुद ही बता दो, जब मैंने बोला था जहां सागर के तट पर वलित पर्वत श्रृंखला होगी वहां पे मग्न तट क्या मिलेंगे? संकरे। तो पूर्वी तट पर कोई वलित पर्वत श्रृंखला ऐसी नहीं है, तो पूर्वी तट इससे क्या होगा? ज्यादा चौड़ा होगा। स्टेटमेंट उल्टा लिखा हुआ है, वो उल्टा स्टेटमेंट लिखा हुआ था, समझ लो बेटा।
ओके, ऐसे ही याद रखना है भाई, ऐसे और कोई इलाज नहीं है मेरे पास आपको याद कराने का, यही इलाज है। पिछली क्लास में मैंने देखो, मैंने इस बार जो नया काम आप लोगों के साथ किया है, जो लास्ट वाली क्लास पढ़ा के जाता हूं ना, नेक्स्ट डे उस क्लास पे बेस्ड मैं आपसे स्टेटमेंट पूछता हूं, ताकि मुझे ये समझ में आए कि आप लोग चीजों को ग्रेस्प कर पा रहे हो या नहीं। तो आज वाली क्लास में जो पढ़ेंगे उसको कल की क्लास में स्टेटमेंट के रूप में पूछूंगा। तो रिवीजन भी मेरी क्लास का पार्ट बन गया है अभी। बस आप थोड़ी सी ईमानदारी दिखला, दिखा लेना भाई, चीजें बदल जाएगी इस बार। चलो इस बार चीजें बदलेगी भाई, ध्यान रखना, थोड़ा सा ईमानदार हो जाना बस आप खुद के प्रति। तो ये वाला हमने कर लिया था, ओके। आज हम करेंगे सागरीय कटक, नितलीय पहाड़ियां, जलमग्न कैनियन, चबूतरे, बहुत सारी चीजें। चलो तो सबसे पहले देखेंगे मिड ओशियनिक रिज। देखो नाम क्या है, मिड ओशियनिक रिज। एक चीज बेटा मैं आपको बता देता हूं, ये पानी का ग्लास है, पानी का ग्लास है ना, बोलो यस। और ये मान के चलो इसको भर देता हूं, एक सेकेंड रुको, पहले पी लेता हूं। ये पानी का ग्लास है, भरा हुआ है पूरा, आपको नजर आ रहा है। तो आप ये मान के सोचना बेटा, ये पूरा का पूरा आप जस्ट इमेजिन, इसको जस्ट इमेजिन करो, ये पूरा का पूरा आपका पैसिफिक ओशन है, या ये पूरा का पूरा अटलांटिक ओशन है, पानी से ऐसे ही। अब हम जो बात कर रहे हैं, दिस इज सी लेवल, ये ऊपर वाले को हम बोलते हैं सी लेवल। जब हम आप गोवा जा रहे हो, ओडिशा जा रहे हो, तमिलनाडु में, आंध्रा में, कोस्टल एरिया पे हो, तो आपको जो समुद्र नजर आता है, ये ये वाला पार्ट आपको नजर आता है जो ऊपर है, ये वाला पानी नजर आ रहा है। अभी हम जितनी भी बातें कर रहे हैं, आज हम जितनी भी बातें करेंगे, हम जो इसके यहां पे बॉटम पे है, समझ गए बेटा, इस नीचे समुद्र के अंदर इसके बॉटम पे कौन कौन से आपको आकृतियां देखने को मिलेगी, उसकी बात करेंगे आज हम। क्लियर? बहुत सारे बच्चे वरना कंफ्यूज रहते हैं, वो सोचते हैं हम इधर है या इधर है। आज हम जो भी है, आज हम इस बॉटम की बात करेंगे, इस बॉटम पे क्या है।
ओके, तो अभी हम बात कर रहे हैं मध्य महासागरीय कटक, यानी कि महासागर के बीचों बीच में आपको एक कटक मिलने वाली है। कटक इज जस्ट लाइक एक ये ये आपकी पर्वत श्रृंखला के जैसी है। और मैं आपको बता देता हूं, पृथ्वी पर अगर सबसे ज्यादा विस्तृत कोई पर्वतीय संरचनाएं है तो वो महासागरीय कटके है। ओशियनिक रिज इस पृथ्वी के ऊपर सबसे ज्यादा विस्तृत पर्वतीय संरचनाएं हैं। आप बोलोगे सर हमने तो एंडीज का नाम सुना था, हमने हिमालय का नाम सुना था, क्योंकि वो स्थल के ऊपर है, आपको नजर आ रही है। आप समुद्र के अंदर जाओगे, आपके हिमालय, रॉकी, एंडीज, इनसे भी ज्यादा विस्तृत आपको पर्वतीय संरचनाएं देखने को मिलेगी समुद्र के अंदर। वो है ये आपकी मिड ओशियनिक रिज, याद रहेगा। ओके, तो देखो, तो एक मिड ओशियनिक रिज मध्य महासागरीय कटक पर्वतों की दो श्रृंखलाओं से बना होता है। पर्वतों की दो श्रृंखला? सर हमने एंडीज में, हमने हिमालय में तो ऐसा नहीं पढ़ा, पर्वतों की दो श्रृंखला। अब बताऊंगा मैं, जो एक विशाल अवनमन द्वारा अलग किए गए हैं। कहता है जो मिड ओशियनिक रिज है ना बेटा, आपको कहते हैं ऐसे लगता है कि दो पैरेलल ऐसे चल रही है, पैरेलल चल रही है, और जो एक दूसरे से इन्होंने बोला एक विशाल अवनमन, ये बीच में इनके क्या है, ये ये अवनमन के इससे क्या हो रही है, ये अलग हो रही है, तो ये ऐसे ऐसे विस्तृत फॉर्म में फैली हुई है। ओके, धीरे धीरे समझो बेटा, होले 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 हो जाएगा पार, कंसेप्ट पार है ना, टेंशन ना लो। तो इन पर्वत श्रृंखलाओं के शिखर, अब कहते हैं ये समुद्र के, ये तो बॉटम में थे बेटा, अब ये कह रहे बॉटम में है, यहां पे बॉटम में है ये, यहां पे आपको ऐसे नजर आ रहा है, दिख रहा है ना आपको। तो कहते हैं धीरे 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 कई बार ऊपर आते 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 ये समुद्र के जल से बाहर भी निकल आती है। हाँ, यही बात बोल रहा है।
तो कहता है कि इन पर्वत श्रृंखलाओं के शिखर की ऊंचाई अधः स्थल, यानी कि जो मैंने बॉटम बताया था, वहां से 2500 मीटर तक हो सकती है। और इनमें से कुछ तो समुद्र की सतह, सतह मतलब ऊपर वाला हिस्सा, उसकी सतह तक भी पहुंच सकती है। और इसका उदाहरण है आइसलैंड। जो आपका आइसलैंड है ना, क्या है वो? ए, वो कटक ही है जो समुद्र से बाहर निकली हुई है, जो मध्य अटलांटिक कटक का ही एक भाग है। ये ये देखो बेटा, इसको यहां पे देखिए, ये आपको जो नजर आ रही है ना, ये ये जो आपको नजर आ रही है, ये ये मध्य अटलांटिक कटक है। इससे भी कुछ ना कुछ, कुछ दाएं निकल जाएगी, कुछ ऐसे बाएं निकलेगी, है ना, कुछ ऐसे निकल गई, कुछ ऐसे निकल गई, ऐसे निकल गई। सेम यहां पे देखिए आप, ये आपको कटक नजर आ रही है पैसिफिक ओशन में, ये पैसिफिक ओशन के अंदर आपको कटक नजर आ रही है। ये इंडियन ओशन में देखो, इसको 90 ईस्ट रिज बोला जाता है। ये देखो एक कटक है, ये कटक है, ये लो, ये सब क्या है बेटा? समुद्र के अंदर है बेटा, बॉटम में, बॉटम से ऊपर की ओर आ रही है। ये सब आपके, ये अटलांटिक ओशन में भी है, ये पैसिफिक ओशन में भी है, ये इंडियन ओशन में भी है। सभी महासागरों के अंदर आपको कटक देखने को मिलती है। ओके, चलो, तो ये अगेन यहां पे इस डायग्राम में भी देख सकते हैं आप, ये कटक है, ये कटक है, ये ये कटक ही है। तो बनती कैसे है, बनती कैसे है? अभी वैसे मैंने आपको जियोमॉर्फोलॉजी नहीं पढ़ाया, उसमें मैं एक प्लेट टेक्टोनिक का कंसेप्ट आएगा। प्लेट टेक्टोनिक यानी कि जो पृथ्वी का ऊपरी भाग जिसको आप लिथोस्फीयर बोलते हो, स्थल मंडल, तो उसमें क्या है बेटा, पृथ्वी के अंदर बहुत सारे मूवमेंट हो रहे हैं पृथ्वी के। अभी तो आप और हम सरफेस पे है ना, जैसे ही पृथ्वी के सेंटर की ओर जाएंगे, पृथ्वी का अंदर भी एक प्रॉपर स्ट्रक्चर है, एक संरचना है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना, अंदर बहुत सारे बल काम कर रहे हैं। वो कौन से बल है, कैसे काम करते हैं, वो मैं आपको जियोमॉर्फोलॉजी में समझाऊंगा। बस याद रखना, जब वो बल काम करते हैं, अंदर से मैग्मा, मैग्मा ऊपर की ओर उठता है, तो जो ये आपकी ये ऊपर लिथोस्फीयर है, आम भाषा में आप इसको प्लेट बोल लो, तो उसमें क्या होता है, कई बार तो जो ये एक दूसरे से दूर जाते हैं, कई बार एक दूसरे के नजदीक आते हैं, कई बार एक दूसरे के पैरेलल मूव, मूव करते हैं। तो कहता है कि जो ये मध्य महासागरीय कटक बनती है, इसमें दो प्लेट एक दूसरे से, एक दूसरे से ये वाला एक दूसरे से दूर जाती है, ये वाली।
देखो एक इधर जा रही है और एक इधर जा रही है, तो अंदर से मैग्मा निकल के बाहर आएगा। अब ये इसकी स्पीड बेटा कोई ऐसे नहीं कि 100 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से ये इधर जा रही है, इधर जा रही है। एक सेंटीमीटर पर ईयर, दो सेंटीमीटर पर ईयर, तीन, चार, पांच, छह सेंटीमीटर पर ईयर, यानी कि एक साल में मुश्किल से छह से सात सेंटीमीटर, कई जगह तो दो सेंटीमीटर ही मूवमेंट होता है। तो थोड़ी सी खिसकी, अंदर से मैग्मा बाहर आ गया। तो ये महासागर के अंदर आपके डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री है, जिसमें दो प्लेटें एक दूसरे से दूर जा रही है। तो अंदर से मैग्मा बाहर निकला और डिपॉजिट हुआ। इसको मैं दिखाता हूं आपको बिल्कुल ऐसे, एक प्लेट इधर गई, एक प्लेट इधर गई। ये तो बेटा सी लेवल है, ये ऊपर सी लेवल है, हम अंदर है, और जैसे एक दूसरे से दूर जाएगी, देखो बेटा ये अंदर से मैग्मा निकल के बाहर आएगा, इधर डिपॉजिट होगा, इधर होगा, इधर होगा, इधर होगा, पूरे इसके बॉटम में ऐसे जहां पे भी डाइवर्जेंट प्लेट बाउंड्री है वहां पे इसका डिपॉजिट होने लगेगा। अब धीरे धीरे डिपॉजिट हो रहा है, तो डिपॉजिट होता होता लाखों करोड़ों साल में इसका एक, इसने क्या कर ली, एक ऊंचाई, ऊंचाई प्राप्त कर ली। तभी तो बोल रहे हैं बॉटम से 2500 मीटर तक की ऊंचाई तक मिलते हैं, और कई बार तो समुद्र के जल से बाहर निकल के आ जाते हैं। इसी को आप क्या बोल रहे हो, कटक बोला है बेटा आपने। जो ये डिपॉजिट, डिपॉजिट के बाद जो संरचना बनी है, ये जो संरचना बन रही है, इधर निकला, इधर निकला, जमा हो गया, वापस से निकलेगा, जमा हो जाएगा, ऐसे धीरे धीरे जमा होता जाएगा। तो इस प्रकार एक ये संरचना प्राप्त हो जाएगी और ये ऐसे ही चलेगी। आई बात समझ में आपको? ओके, वेल डन। अब इसको समझ लो बेटा, ये हो कैसे रहा है। इस मैकेनिज्म को यहां पे देखो, अंदर से मैग्मा प्लेट डाइवर्जेंट, ये इधर, ये इधर जा रही है बेटा। अंदर से जो मैग्मा आ रहा है बाहर निकल रहा है और ये इधर इधर डिपॉजिट होगा। आ रहा है समझ में? और ये क्या है बेटा, ये देखो, ये जस्ट यही है, ये ये वाला जो आपको नजर आ रहा है ना, यहां पे, यहां पे, यहां पे, ये सब क्या है, ये ऐसे ही, ये ऐसे ही इसी प्रोसेस से बने हैं।
ये दूर क्यों जा रहे हैं बेटा? अंदर से जो मैग्मा है ना, संवहनीय, पृथ्वी के होम्स का संवहनीय तरंग सिद्धांत पढ़ाऊंगा बेटा मैं, जब हम जियोमॉर्फोलॉजी पढ़ेंगे उस चीज को तब समझेंगे, क्योंकि ये कंसेप्ट ऐसा नहीं मैं आपको दो मिनट में सिखा दूं। तो पृथ्वी के अंदर इनके मूव करने का कारण क्या है ये हम जियोमॉर्फोलॉजी में सीखेंगे। अभी Oceanography में सिर्फ इतना समझो कि ये प्लेट्स एक दूसरे से दूर जा रही है, अंदर से मैग्मा बाहर निकला पृथ्वी के और डिपॉजिट हो गया। प्लेट टेक्टोनिक का हम कंसेप्ट पढ़ेंगे, वहां अच्छे से समझ में आएगा। हाँ, क्लास तो डेली ही चलती है बेटा, मंडे से सैटरडे। तो ये देखो कुछ ऐसे हो रहा है बेटा, है ना, प्लेट्स एक दूसरे से दूर जा रही है, मैग्मा बाहर आ रहा है, ये डिपॉजिट होता जा रहा है। ये ये डिपोजिशन दिख रहा है ना आपका, ये डिपोजिशन, यहां पे डिपोजिशन, तो सेम ऐसे ही हो रहा है। तो अगर UPSC पूछता है, अगर UPSC आप लोगों से पूछ लेता है कि महासागरीय कटकों का निर्माण, लिखता है कि महासागरीय, सॉरी, महासागरीय कटकों का निर्माण, ओशियनिक रिजेस का निर्माण प्लेटो के, प्लेटो की डाइवर्जेंट बाउंड्री, डाइवर्जेंट हिंदी में कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, डाइवर्जेंट मतलब एक दूसरे से दूर जाना, बाउंड्रीज पर होता है। तो आंसर होगा हमारा यस। तो यस, डाइवर्जेंट मतलब एक दूसरे से, एक इधर जा रहा है, एक इधर जा रहा है। बच्चे कह रहे सर समुद्र के अंदर जब शिप चलते हैं तो इससे प्रॉब्लम होती होगी। समझो बेटा, समझो ना, कुछ तो समझो ना। ये लो, ये रिज है, ये रिज है। अगर ये आपके शिप्स तो यहां पे चल रहे हैं, शिप्स तो ऊपर चलते हैं, शिप्स तो ऊपर चल रहे हैं ना बेटा। अब ये रिज यहां पे है, अगर ये रिज काफी गहराई पे है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हां अगर ये कभी ये रिज ऊपर निकल के आ गई तब तो दिक्कत है ना मेरे भाई।
लेकिन ये ऐसा भी नहीं है कि आप एक महीने पहले इस स्थान से समुद्र को ले, इसके ऊपर से जहाज को लेके गए थे, एक ही महीने में नीचे से कोई रिज आ गई वहां पे ना, लाखों करोड़ों साल का प्रोसेस है। आ गई बात समझ में? ठीक है, चलो, तो ये कहानी आ गई समझ में आपको। तो ये बेटा बेसिकली यही है जो इतने दिनों से मैं आपको दिखा रहा था, mid oceanic ridge, this is, यही है वो मिड ओशियनिक रिज, ये सब। तो मैंने बोला था ना, ऐसे ये संरचनाएं हैं, ऐसे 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 ऐसे, और बीच में इनके ये अवनमन है, अवनमन है ये बीच में। तो ये ये आपका, ये आपका रिजेस है, महासागरीय कटक, महासागरीय कटक है ये। आगे समझ में अच्छे से आपको? चलो अब आता है सी माउंट। सी माउंट मतलब समुद्री टीला, समुद्री टीला है बेटा, टीला। तो समुद्री टीला ये देख लो, ये क्या है, कहता है समुद्री टीला नुकीले शिखर वाला है ना, नुकीले शिखर वाला एक पर्वत है जो समुद्र के तली से ऊपर की ओर उठता है, लेकिन महासागरों की सतह तक, ऊपर सी लेवल तक नहीं पहुंच पाता। अब बनते कैसे है? ज्वालामुखी के द्वारा, ज्वालामुखी क्रियाओं के द्वारा ये उत्पन्न होते हैं। नुकीला शिखर वाला है ना पर्वत है, ज्वालामुखी क्रियाओं से बन रहा है, समुद्र से ऊपर नहीं आता, यूजुअली नहीं आता, ओके, लेकिन कभी-कभी आ सकता है। तो ये 3000 से 4000 मीटर ऊंचाई तक ऊपर तक आ सकते हैं। ऐसा ही एक <coughs> सॉरी महत्वपूर्ण टीला है प्रशांत महासागर के अंदर एम्परर, एम्परर जो प्रशांत महासागर में जो हवाई द्वीप समूह है, है ना, उसी के विस्तार का एक अच्छा उदाहरण है। तो यूजुअली समुद्री टीला बाहर नहीं निकलेगा, लेकिन कभी-कभी निकल सकता है, जिसका एक एग्जाम्पल है हवाई द्वीप समूह के अंदर पैसिफिक ओशन में emperor sea mount. Okay, next.
फिर है सबमराइन कैनियन, जलमग्न कैनियन। ये मैंने आपको पहले भी बताया था। ये कैनियन क्या है? गहरी घाटियाँ होती है, गहरी घाटियाँ है ना, संकरी गहरी घाटियाँ है, संकरी गहरी घाटियाँ समुद्र के अंदर। और इनको कैनियन क्यों बोला गया? क्योंकि इनमें से कुछ जो कैनियन समुद्र के अंदर ऐसी है जिनको संयुक्त राज्य अमेरिका में जो कोलोराडो नदी है उसका एक ग्रैंड कैनियन है, उससे तुलना की जाती है। और कई बार जैसे कोई रिवर है, रिवर गई समुद्र पे, कहते हैं बड़ी नदी के मुहाने से, यानी कि जहां पे रिवर का माउथ होता है वहां से शुरू करते हैं, महाद्वीपीय मग्न तट पर और मग्न ढाल को पार करती हुई ये नजर आती है। तो हडसन कैनियन विश्व का सबसे प्रसिद्ध कैनियन है, हडसन कैनियन। दिखाता हूं कैसे है ये, मैंने आपको बताया था। ये देखो नदी है कोई, सपोज करो नदी, उसके मुहाने के सामने शुरू हुआ, महाद्वीपीय मग्न तट पर भी है और ज्यादा विस्तार महाद्वीपीय मग्न ढाल पर है। ये लो, आर पार काटता है बेटा ये। और आपको ये नजर आ रहा होगा, देखो आपको यहां पे ये नजर आ रहा होगा, ये गहरा है बेटा, संकरा गहरा, संकरा गहरा। ऐसे मान के चलो खड़ी दीवारें हैं बिल्कुल आजू बाजू में, और ये बिल्कुल उसके दो खड़ी लंबी गहरी दीवारें, संकरे संकरा क्षेत्र है ये, ठीक है। तो कहां कहां पे मिलता है बेटा? ये देखो कॉन्टिनेंटल शेल्फ पे भी है और स्लोप पे भी है। तो ये आपको यहां पे देखो, ये ये वाला जो आपको नजर आ रहा है, दिस इज दिस इज लिखा है ना सब मैराइन कैनियन। तो इधर कॉन्टिनेंटल शेल्फ से शुरू होता है और ज्यादा विस्तार मिलता है कॉन्टिनेंटल स्लोप पर। और ये आपको सी माउंट नजर आ रही है, देखो सी माउंट है बेटा, समुद्र के अंदर ही है, ये नुकीले पर्वत शिखर है, ये सी माउंट्स है सब। चलो नेक्स्ट चले, उसके बाद आ गए निमग्न द्वीप, है ना, जिनको गियोट्स बोलते हैं, गियोट्स। ये बेटे बेसिकली बेटा देखो, जैसे हमने सी माउंट देखा, सी माउंट था नुकीला, इसका शिखर था नुकीला, सी माउंट का शिखर था नुकीला, जबकि ये क्या है, ये चपटा है इनका, इनका है फ्लैट, ये है फ्लैट, ठीक, ये नुकीला और ये फ्लैट, गियोट्स बोलते हैं इसको, निमग्न द्वीप कहते हैं। निमग्न द्वीप चपटे शिखर वाले समुद्री टीले हैं। कहते हैं अकेला प्रशांत महासागर के अंदर ही दस हजार से ज्यादा आपको समुद्री टीले और निमग्न द्वीप मिल जाएंगे, बहुत सारे हैं।
तो ये डायग्राम दिखा देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखो ये गियोट है बेटा, बिल्कुल ये चपटा शिखर वाला है, दिस इज गियोट। ये पीडीएफ में आपको मिलेगा, क्लास के बाद आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे इसका पीडीएफ मिल जाएगा, उसमें आपको ये सारी चीजें मिलेंगी। ओके, अब बात करते हैं यहां से बेटा मेंस में भी क्वेश्चन, दो तरह देखो मेंस में भी क्वेश्चन आ सकता है, हालांकि UPSC पूछता नहीं है, लेकिन जिस तरह से साल 2022 में मुख्य परीक्षा में UPSC ने क्वेश्चन पूछे, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे, डायरेक्ट क्वेश्चन आपको बेसिक क्लाइमेटोलॉजी आ रहा है, बेसिक Oceanography आ रहा है तो आपका क्वेश्चन हो जाएगा, बेसिक इंडिया Geography आ रहा है तो जैसा UPSC क्वेश्चन पूछा है 22 में, तो 23 में प्रश्न पूछे जाने की संभावना देखो कैसी हो सकती है। UPSC 2023 में क्या हो सकता है, 2023 इसी टॉपिक से जो हम महासागरीय उच्चावचों को पढ़ रहे हैं। पहला क्वेश्चन ये हो सकता है, पहला क्वेश्चन महासागरीय नितलीय उच्चावच, उच्चावचों का एक संक्षिप्त वर्णन कीजिए। एक टाइप का तो क्वेश्चन बेटा ये आ सकता है, जनरल क्वेश्चन पूछ सकता है, है ना, जनरल क्वेश्चन। महासागरीय नितलीय उच्चावच हमें पता है दो तरह के, एक प्रमुख है और एक लघु है। प्रमुख में महाद्वीपीय मग्न तट, ढाल, उभार और गहन सागरीय मैदान। लघु में हमने कटके देख ली, उसके साथ हमने आ, समुद्री टीला देख लिया, गेऑट्स देख लिए, सबमेराइन कैनियन देख लिए, ट्रेंचेस देख लिए, वो तो हम जनरल बता देंगे। लेकिन दूसरे टाइप का जो क्वेश्चन होगा, दूसरे टाइप का जो क्वेश्चन होगा उसमें वो किसी पर्टिकुलर ओशियन का नाम देके पूछ सकता है। या तो वो बोल सकता है प्रशांत, या वो पूछ सकता है अटलांटिक, या वो पूछेगा हिंद। इन तीनों में से किसी एक का, हिंद महासागर के नितलीय उच्चावच का, उच्चावच का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। यह मुख्य परीक्षा का क्वेश्चन हो सकता है बेटा। तो जनरल पूछा तो जनरल लिख देंगे, फिर अगर उसने पर्टिकुलर किसी ओशन को लेके पूछा तो तो लिख देंगे हम।
ठीक है, तो ये मुख्य परीक्षा की बात कर रहा हूं मैं, मेंस की बात कर रहा हूं, क्योंकि बड़े डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा इस बार, बहुत ही डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा, प्राथमिक चट्टानों पे क्वेश्चन पूछा उसने, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन था। समुद्री धाराओं की उत्पत्ति के कारक पूछे और उनके प्रभाव पूछे, कितना बेसिक क्वेश्चन था। तो उम्मीद है कि वो आपसे नितलीय उच्चावच के बारे में पूछ सकता है। नहीं, दोनों में सेम आंसर बेटा, हाँ स्ट्रक्चर सेम होगा। स्ट्रक्चर देखो, दोनों क्वेश्चन के आंसर का स्ट्रक्चर तो सेम है। इसमें भी हम प्रमुख नितलीय उच्चावच और लघु नितलीय उच्चावच, इसमें भी प्रशांत महासागर के प्रमुख, प्रशांत महासागर के लघु, अटलांटिक ओशन के प्रमुख, अटलांटिक ओशन के लघु, इंडियन ओशन के प्रमुख और इंडियन ओशन के लघु। स्ट्रक्चर सेम होगा लेकिन इंफॉर्मेशन बदल जाएगी। ओके, लेकिन पता है बेटा क्या होता है, कई बार क्वेश्चन तो आसान है, सुनो क्वेश्चन आसान है, हमने बोला कि ये तो आपको एनसीईआरटी में भी मिल जाएगा, लेकिन बात इस बात की नहीं है कि वो एनसीईआरटी में, वो तो फिर माजिद हुसैन में भी मिल जाएगा, सविंद्र सिंह में भी मिल जाएगा, बाजार के किसी नोट्स में भी मिल जाएगा। क्या आपको ये चीज हिट कर रही है माइंड में या नहीं कि UPSC कैसे क्वेश्चन पूछ रहा है? इस बात का अगर पता है तो ही इसको एग्जाम में लिख पाओगे, वरना प्रीलिम्स में हमारा अप्रोच अलग होता है बेटा। प्रीलिम्स में तो क्या है, क्वेश्चन के बाद ए बी सी डी दे देगा और आपका दिमाग अगर अच्छे से पढ़ा लिखा हुआ है, आपने तैयारी किया है, आप आराम से आंसर लिख दोगे। मुख्य परीक्षा में जब यही चीज वो आपसे 250 शब्दों में पूछेगा कि लिख के बता भाई, है ना, ये ये फालतू का ए बी सी डी नहीं चलेगा इधर, यहां लिखना होगा, कॉपी है और पेन है, उठो लिखाओ, उठाओ और लिखो इसको 250 शब्दों में, तब समस्या आ जाएगी। समझ में आई बात? ओके, तो आगे बढ़ने से पहले एक बार अपने क्लास के प्रति जो आपका दायित्व है वो निभाइए, क्लास के प्रति आपका दायित्व जो है उसको निभाइए, फिर आगे बढ़ते हैं। ठीक है, क्लास को लाइक कीजिए। ठीक है, बहुत ही बढ़िया।
चलो अभी आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। अब अब ये कहता है bottom relief of Atlantic Ocean, Atlantic महासागर के नितल का उच्चावच, सेम वही रहना है। देखो क्वेश्चन का जो फॉर्मेट होगा बेटा, क्वेश्चन का जो फॉर्मेट होगा ये आपका पेपर होगा। तो अगर उसने सपोज करो इसी टाइप का कोई क्वेश्चन पूछ लिया, महासागरीय धाराओं पे भी तो सेम ही पूछा था, फॉर एग्जांपल ऐसे ही पूछ लिया, तो जब पहले क्वेश्चन की शुरुआत करोगे पहले इंट्रोडक्शन बताना कि भाई अगर अटलांटिक ओशन पूछा, पैसिफिक पूछा या इंडियन ओशन पूछा, कि एक जनरल इंट्रोडक्शन देना अटलांटिक का, पैसिफिक का और इंडियन ओशन का, एक जनरल इंट्रोडक्शन देके फिर यहां का नितलीय उच्चावच नाम से हेडिंग डालोगे, नितलीय उच्चावच नाम से हेडिंग डालोगे, फिर लिखोगे नितलीय उच्चावच को दो श्रेणी में बांटा जा सकता है, एक इधर बता देना प्रमुख नितलीय उच्चावच और लघु नितलीय उच्चावच, एक दो तीन चार ये है भाई, एक दो तीन चार ये है। अब प्रमुख में इसको एक एक करके डिफाइन कर देना। मग्न तट, इसके बारे में दो लाइन लिख दिया, मग्न ढाल, इसके बारे में कुछ लिख दिया, ऐसे करके कर देना, एक डायग्राम बना देंगे, हो गया काम हमारा। बिल्कुल पका पकाया क्वेश्चन अगर आ गया तो ये मान के चलो मुफ्त का क्वेश्चन है आपके पास। तो अब पढ़ते इसके, कहता है पश्चिम में उत्तरी, अटलांटिक ओशन के बारे में कहता है पश्चिम में उत्तर, दक्षिण, पश्चिम में तो इसके है उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका, इसके पूर्व में है यूरोप और अफ्रीका। ओके, इन दोनों के मध्य स्थित है अटलांटिक महासागर। 820 लाख वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, जो टोटल वर्ल्ड एरिया का वन सिक्स्थ है, और प्रशांत महासागर का जो क्षेत्रफल है उसका हाफ है ये, मतलब पैसिफिक ओशन का जस्ट हाफ है अटलांटिक ओशन। पैसिफिक ओशन देखो कितना बड़ा है, फिर अटलांटिक से जस्ट डबल है पैसिफिक। तो ये एक इंट्रो हो गया। तो ये देख सकते हैं इसके, ये अटलांटिक ओशन है, इसके जो पश्चिम में है, ये पश्चिम में उत्तर अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, इसके पूर्व में यूरोप और अफ्रीका, इसके बीच में है उत्तर से लेके दक्षिण तक एस आकृति में फैला हुआ है, एस एस शेप है इसकी, एस आकृति में कुछ ऐसे इसका विस्तार है, एस शेप का है ये। चलो, तो अंग्रेजी के एस अल्फाबेट की आकृति का है। आंध्र महासागर के नितल पर हम प्रमुख उच्चावचीय स्थलाकृतियां, देखो आ गया ना प्रमुख, पहले प्रमुख की बात करेंगे फिर लघु की बात करेंगे। तो आप देख सकते हैं पैसिफिक है ये, बीचों बीच तो ये आपका मिड अटलांटिक रिज हो गई, बीचों बीच तो ये रिज हो गई।
ठीक है, चलो एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके कॉन्टिनेंटल सेल्फ शेल्फ की। कहता है दोनों तटों पर पर्याप्त रूप से विकसित हुआ है और इसकी जो चौड़ाई है 80 किलोमीटर से अधिक है, तो कहीं कहीं पर इसकी चौड़ाई 2 से 4 किलोमीटर ही रह जाती है। जहां कहीं पर भी देखो सेम लिखा है बेटा, जहां कहीं भी तट के पास पर्वतों की स्थिति होगी वहां पे ये संकुचित हो जाता है। ये लो, आज की क्लास के शुरुआत में ही मैंने आपसे ये प्रश्न पूछा था, जहां भी तट पर क्या होगा, पर्वत, वहां क्या ये संकरा हो जाएगा, नैरो हो जाएगा। चलो, तो ये है आपका, ये तट होता है, ये दिस इज तट। चला, ये पूरा पैसिफिक, ये आपका अटलांटिक ओशन है। आगे चलते हैं यहां से, फिर आया इसके अंदर मध्य अटलांटिक कटक, मध्य अटलांटिक कटक। सुनो बेटा, इसमें दो तीन चीजें याद रखना। जैसे इसमें हमने महाद्वीपीय मग्न ढाल नहीं देखा, मग्न ढाल, मग्न ढाल, गहन सागरीय मैदान, याद रखना। अगर आपको वो जनरल इंफॉर्मेशन भी याद है ना, वो जनरल वाली इंफॉर्मेशन जो लास्ट क्लास में मैंने एक जनरल इंफॉर्मेशन दी थी कि मग्न तट इतना क्षेत्रफल, इतना विस्तार, मग्न ढाल का स्लोप ये होता है, ऐसे मिलता है, इतने क्षेत्र पर मिलता है, गहन सागरीय मैदान इतने पे, आपको कुछ भी याद नहीं आ रहा है ना, बस वहां पे डिजिट्स को थोड़ा सा हाइड करके छुपा के वो चीजें आप इधर डाल सकते हैं। जनरल आपको एक दो लाइन लिखनी है, तो ये मत सोचना कि अगर मुझे पर्टिकुलर ओशन की याद नहीं आ रही तो मैं उसको छोड़ दूं। हेडिंग डाल के चाहे एक ही लाइन लिख देना, लिख देना जरूर। ओके, फिर कहता है अटलांटिक कटक की बात करता है, उत्तर में आइसलैंड से शुरू होती है, उत्तर में आइसलैंड से शुरू होती है और दक्षिण में बोवेट द्वीप तक एस शेप में चौदह हजार, लगभग चौदह हजार चार सौ किलोमीटर की लंबाई। समझ रहे हो बेटा, ऐसा कोई भी पर्वत श्रृंखला पृथ्वी के स्थल मंडल पर है ना इतनी विस्तृत नहीं है। अकेले अटलांटिक ओशन के अंदर ही आइसलैंड से लेके दक्षिण में दक्षिणी अटलांटिक के बोवेट तक एस शेप में फैली हुई है ये। कितना? लगभग 14,400 किलोमीटर की लंबाई।
तो यहां ऊपर अटलांटिक, यहां से लेके ये देखो पूरी फैली हुई है, ये दक्षिण में ऐसे फैली हुई है। ओके, अब देखो, अब ये क्या, अब ये क्या कहता है, भूमध्य, ये यहां से ही बेटा ये पूरा पैराग्राफ इंपॉर्टेंट है, UPSC कई बार पूछा भी है, UPSC और स्टेट पीएससी वाले पूछते हैं यहां से, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। पर्टिकुलरली अटलांटिक ओशन के रेफरेंस में कहता है भूमध्य रेखा के उत्तर, भूमध्य रेखा समझ गए, अभी अटलांटिक ओशन के अंदर है, और कहता है अटलांटिक में भूमध्य रेखा के नॉर्थ में इस कटक को डॉल्फिन उभार, और अटलांटिक के भूमध्य, अटलांटिक में ही भूमध्य रेखा के दक्षिण में इसको हम बोलते हैं चैलेंजर उभार। सपोज करो, सुनो ये क्या कह रहा है, सुनो बेटा, ये दक्षिणी अमेरिका है, ये अफ्रीका है, ये आपका इक्वेटर है, ये ये यूरोप है। अब ये कहता है इस विषुवत रेखा जीरो डिग्री के उत्तर में इसको हम हमने क्या बोला, डॉल्फिन उभार, डॉल्फिन उभार, और इसके दक्षिण में हमने इसको बोला चैलेंजर, चैलेंजर उभार। उसी कटक के अलग अलग स्थानों पे नाम है। आइसलैंड की बात अगर करें, जहां से उत्तर से दक्षिण तक बोला ना, उत्तर में आइसलैंड से दक्षिण में बोवेट द्वीप तक, आइसलैंड और स्कॉटलैंड के बीच में इसको हमने नाम दिया विविल टॉमसन कटक। उसके बाद कहता है ग्रीनलैंड है, जो ग्रीनलैंड, ग्रीनलैंड है, ग्रीनलैंड के दक्षिण में थोड़ा ये चौड़ा है, जहां पे इसको हम बोलते हैं टेलीग्राफिक पठार। और 50 डिग्री उत्तरी अक्षांश के पास इसी कटक की एक और शाखा न्यूफाउंडलैंड उभार के नाम से न्यूफाउंडलैंड के तट तक जाती है नॉर्थ अमेरिका में। तो इसके अलग अलग नाम है, Dolphin, Challenger, Wyvill Thompson, Telegraphic, Newfoundland. तो ये नाम याद रखना, क्योंकि ये सिर्फ मैं आपको अटलांटिक ओशन के अंदर ही याद करा रहा हूं, पैसिफिक और इंडियन के अंदर हम इनको ऐसा कोई इतने लंबी लिस्ट में आपको नहीं दूंगा। ये इसलिए पूछ रहा हूं कि UPSC ने कई बार क्वेश्चन पूछा है इससे। Okay, well done. तो ये वही कटक है बेटा, ये कटक है, अलग अलग नामों से ऐसे कटक बनती हुई दिखाई दी मैंने आपको। देखो कैसे बन रही थी कटक, एक प्लेट डाइवर्जेंट बाउंड्री है, एक इधर को जा रही है, एक इधर को जा रही है, ये मैग्मा बाहर निकल रहा है। ये देखो बेटा, ये आपका कटक बन रही है, ये देखो कटक कैसे निर्मित हो रही है, देखो।
दिख रही है ना आपको? ठीक है, चलो अब थोड़ा दक्षिण में चलते हैं। कहता है 40 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के आसपास इसकी एक शाखा किस नाम से, वॉल्विस कटक के नाम से अफ्रीका की ओर जाती है। एक और दूसरी शाखा रियो ग्रैंडे उभार के नाम से दक्षिण अमेरिका की ओर चली जाती है। मतलब बेसिकली ये क्या कह रहा है बेटा, सुन लो इसको, ये समझ लो। कहता है ये ये कटक है, ये चलो कटक है, कहता है इसमें से भी इसकी बहुत सारी शाखाएं निकलती रहती है, ये कुछ इधर चली गई, इधर चली गई, इधर चली गई, इधर चली गई। ओके, तो ये क्या होता है बेसिकली, फिर इसका मतलब क्या हुआ, मुख पूरा हमारा अटलांटिक ओशन था, सपोज करो ये पूरा अटलांटिक ओशन था, इस अटलांटिक ओशन को इस मिड अटलांटिक रीजन ने तो दो हिस्सों में बटा बांट दिया, इधर पूर्व इधर पश्चिम। और ये जो बहुत सारी छोटी छोटी इसमें से ब्रांचेस निकल रही है, ये जो शाखाएं निकल रही है, इन शाखाओं ने अटलांटिक ओशन में बहुत सारे बेसिन्स का निर्माण किया है। जैसे एक शाखा ये थी, एक ये थी, इसके बीच में एक बेसिन बन गया। ये एक शाखा ये है, एक ये है, इन दोनों के बीच में एक बेसिन का, बेसिन मतलब द्रोणी का निर्माण हुआ। एक शाखा ये है, इसके बीच में और इसके बीच में एक द्रोणी का निर्माण हुआ। तो मूलतः मिड अटलांटिक रीजन ने अटलांटिक ओशन को दो हिस्सों में डिवाइड किया, पूर्व और पश्चिम, और यहां से बहुत सारी ब्रांचेस निकल रही है जिससे इसके अंदर बहुत सारे बेसिन्स आपको देखने को मिलते हैं। कुछ आपको बेसिन्स दिखा देता हूं मैं, रुको एक डायग्राम दिखाता हूं बेसिन्स। ये देखो, इस डायग्राम में आपको ये वाला डायग्राम देखो बेटा, यहां पे आपको नजर आ रहा है कैप वर्डे बेसिन, ये दिखा रहा है ना, Angola basin, okay, Brazil basin. तो कैसे बने ये कटक, और इससे बहुत सारी आपकी ब्रांचेस जो निकलती चली गई, उससे इन बेसिन्स का निर्माण हुआ। डन, कोई दिक्कत अभी तक? तसल्ली से समझ लो भाई इस बार।
चलो, कहता है मध्यवर्ती कटक, हालांकि जो ये कटक है यद्यपि अधिकांश हिस्सा इसका जल के अंदर ही रहता है, लेकिन कई चोटियां सागर से ऊपर निकल के आ गई है ना। किसी को भाई वैसे तो मैक्सिमम इससे नीचे, ये सी लेवल है, ये सी लेवल है, मैक्सिमम इससे नीचे ही है, लेकिन कुछ क्या है, कुछ के अंदर खुराफात जगी बोलते चलो समुद्र से बाहर निकल के झांक के आए, क्या होता है बाहर की दुनिया में, है ना। तो ये बिल्कुल वैसे ही है। तो वैसे तो यूजुअली ये कटक सी लेवल से नीचे ही है, लेकिन कुछ स्थानों पर सी लेवल से ऊपर आ गई और बहुत सारे द्वीपों का निर्माण हुआ। तो चोटियां सागर के ऊपर नजर आती है, जिनमें से एक है ओजोर्स का पीको द्वीप, सर्वोच्च है वो। ये सागर के तल से है ना, तल से सात से आठ हजार फीट ऊपर उठा हुआ है। आपको कुछ ये दिखाता हूं मैं, ये देखो बेटा, जैसे ये आपको नजर आ रहे हैं ना, बहुत सारे द्वीप आ रहे हैं, जैसे ओजोर्स आ गया, ओजोर्स कैनारी आइलैंड आ गया, केप वर्डे आइलैंड आ गया, सेंट पॉल रॉक्स आ गया, असेंशन आइलैंड आ गया, सेंट हेलेना आ गया, त्रिस्ता दी कुना आ गया, बोवेट आइलैंड आ गया। ये सब क्या है, इस मिड अटलांटिक रिज के ही कुछ ऐसे हिस्से जो सी लेवल से ऊपर आ गए। ये नाम याद रखना इंपॉर्टेंट है बेटा, Azores, Canary, Cape Verde, Ascension, Saint Helena, Tristan da Cunha, Bouvet, ये सारे नाम। आपको टेलीग्राम चैनल है Unacademy underscore Naveen Tanwar, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, ये पीडीएफ आपको उधर मिल जाएगा। हाँ, ये सब कटक के ही हिस्से हैं जो समुद्र से बाहर निकल गए भाई। यहां पे नहीं दिखेगा, पीडीएफ में दिख जाएगा। फिर आ गई बेसिन्स, द्रोणिया, बताया ना मैंने, जो बेसिकली मध्य अटलांटिक कटक है, इसने तो दो हिस्सों में बांट दिया, पूर्व और पश्चिम। इसी से जो बहुत सारी ब्रांचेस निकल रही है, इससे बहुत सारी ब्रांचेस निकल रही है। तो मध्यवर्ती अटलांटिक कटक के द्वारा आंध्र महासागर को दो हिस्सों में बांट दिया गया, पूर्व और पश्चिम। कहता है इन, फिर ये जो दो पूर्व और पश्चिम में जो बट गया अटलांटिक ओशियन, फिर उसमें भी कई छोटी छोटी द्रोणियां मिली। क्या क्या नाम है? लैब्राडोर, उत्तर अमेरिका, ब्राजील द्रोणी, स्पेनिश द्रोणी, उत्तर और दक्षिणी Canary basin, Cape Verde basin, Guyana, Angola, Cape basin, Agulhas basin, ये सब नाम है बेटा।
ऐसे ही मैं सिर्फ समझाने के लिए आपको ये नाम दिए, क्योंकि कई बार आप एटलस देखोगे ना, आपको नजर आएगा कि यार ये बेसिन कहां से आ गया, नवीन सर ने तो बताया नहीं था ये बेसिन बेसिन क्या है, ये बेसिन बेसिन, तो अभी समझ में आ गया। हमने तो वॉश बेसिन का नाम सुना था, समुद्र के अंदर ये कौन सा बेसिन आ गया। ठीक है, तो ये आपको देखो कितने सारे बेसिन, गुयाना बेसिन है ना, Brazil basin, Saint Helena basin, Agulhas basin, Argentina basin, कितने सारे बेसिन है आपके यहाँ पे। नॉर्थ अमेरिका बेसिन जो मैंने आपको अभी दिखाया था, नॉर्थ अमेरिका बेसिन हो गया, बहुत सारे बेसिन्स है ये। ठीक है, केप वर्डे बेसिन अभी नाम बताया ना मैंने, नॉर्थ अमेरिका बेसिन हो गया, अंगोला बेसिन हो गया, ब्राजीलियन बेसिन हो गया, उधर अगुलहास बेसिन हो जाएगा। चलो फिर आगे बहुत सारे जो डीप्स आ गए यहाँ पे। गर्त, गर्त मतलब, गर्त का मतलब क्या होता है, खड्डे, एक तरह से डीप्स है, लेकिन इनको खड्डे मत बोलना, ज्योग्राफिकल लैंग्वेज में हम इनको डीप्स बोलेंगे। कुछ प्रमुख यहाँ पे डीप्स है, Puerto Rico deeps, Romance deep, Valdivia, Buchanan और मोसले। इनमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा प्योर्टो रिको वाला, ये याद रख लेना। UPSC कई बार कैसा क्वेश्चन पूछ सकता है, एक तरफ दे देगा ओशियन, सुनो, एक तरफ वो दे देगा आपको ओशियन, दूसरी तरफ दे देगा डीप्स के नाम। तो यहां पे अटलांटिक लिख देगा, अटलांटिक के किसी डीप का नाम लिख दे देगा, यहां पे पैसिफिक लिख के उसके किसी डीप का नाम, इंडियन ओशन लिख के उसका किसी डीप का नाम लिख के दे देगा वो आपको। आपसे पूछ लेगा कौन सा सही सुमेलित है। जो दो तीन इंपॉर्टेंट नाम है मैंने आपको लिखा दिए। पैसिफिक, अटलांटिक के अंदर प्योर्टो रिको, रोमांस, वाल्डिविडिया, बुचानन और मोसले, इसको तो बहुत अच्छे से याद रखना है आपको। ठीक है, नेक्स्ट फिर कहता है इसमें बहुत सारे आपको मार्जिनल सीज देखने को मिलेंगे। मार्जिनल सीज, सीमांत सागर, सीमांत सागर, जैसे मैं आपको कहूं Caribbean sea, Caribbean sea, Caribbean sea है, यानी कि अटलांटिक के अंदर ही है ये। मैं कहूं आपको भूमध्य सागर, भूमध्य सागर, भूमध्य सागर हो गया आपका। मैक्सिको की खाड़ी होगी, गल्फ ऑफ मैक्सिको, मैक्सिको की खाड़ी, मैं आपको कहूं उत्तर सागर, नॉर्थ सी, ये सब मैंने नॉर्थ सी मैंने आपको यूरोप की मैपिंग में भी दिखाया था। उत्तर सागर अगर मैंने आपको बोला तो ये सब के सब क्या है बेटा, अटलांटिक ओशन के अंदर ही बहुत सारे मार्जिनल सीज है। तो अटलांटिक ओशन के सीमांत सागरों में भूमध्य सागर, कैरेबियन सी, मैक्सिको की खाड़ी, बाल्टिक सागर, बाल्टिक कंट्रीज, ओके, उत्तर सागर, बैफिन की खाड़ी, हडसन की खाड़ी, ये सब इसके अंदर कुछ मार्जिनल सीज है। अच्छा मुझे बताना, पैसिफिक ओशियन को और भूमध्य सागर को जोड़ने वाली जल संधि कौन सी थी? पैसिफिक कह रहा हूं, अटलांटिक, अटलांटिक ओशियन को भूमध्य सागर से जोड़ने वाली स्टेट का नाम क्या था? क्या नाम था उस स्टेट का? कोई बच्चा बताएगा? कोई बच्चा जवाब देगा? बताइए। कुछ बच्चों के जवाब आने शुरू हो गए, अभी कुछ मौज मस्ती में इन्वॉल्व है। मौज मस्ती वालों आप भी कभी जवाब दे लिया करो भाई, है ना। जिब्राल्टर बता रहे हैं, ठीक है, Gibraltar, well done, very good, इसका मतलब पता है आपको। फिर आ गया हमारा पैसिफिक ओशियन। पैसिफिक ओशियन भी देखो बेटा, पैसिफिक ये पूरा का पूरा पैसिफिक ओशियन है, ये पूरा आपका पैसिफिक ओशियन है। कुछ चीजें समझ लो यहाँ पे, पैसिफिक के अंदर की कुछ बारीकियां समझ लो। दिस इज प्रशांत महासागर, प्रशांत महासागर, ओके, ये प्रशांत महासागर का ईस्ट है, this is east of Prashant Mahasagar, this is west of Prashant Mahasagar, this is north of Prashant Mahasagar and this is south. South मतलब ये अंटार्कटिक जो आपका कॉन्टिनेंट है वहां तक विस्तृत है। सुन लो बेटा इसको। अब देखो पैसिफिक का ईस्ट, ये उत्तर अमेरिका, ये दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अमेरिका का वेस्ट, उत्तर अमेरिका का वेस्ट क्या है? पैसिफिक का ईस्ट है। ये ध्यान रख लेना बरखुदार। क्या बोला मैंने? उत्तर अमेरिका का पश्चिमी तट पैसिफिक के पूर्वी हिस्से से लगता है, दक्षिण अमेरिका का पश्चिमी हिस्सा पैसिफिक के पूर्वी हिस्से से लगता है। सेम पैसिफिक का पश्चिमी हिस्सा इधर ये एशिया, एशिया के पूर्व से लगता है या ऑस्ट्रेलिया। ये बस ध्यान रखना भाई।
ये सब ध्यान रखना, इसको मत भूल जाना। तो ओवरऑल ये क्या कहता है, बिल्कुल एक ट्रायंगुलर शेप में है बेटा, ट्रायंगुलर शेप है इसकी, बिल्कुल त्रिकोणीय आकृति है इसकी, ट्रायंगुलर शेप में है ये। ओके, चलो अब देखते हैं पैसिफिक को। दुनिया का सबसे बड़ा महासागर है, सबसे बड़ा महासागर अटलांटिक ओशन का जस्ट डबल है। उत्तर में यहां पे बैरिंग सी है बेटा, उत्तर में इसके बैरिंग सी है, यही दिखा देता हूं मैं आपको, नजर आ रहा है या नहीं। यहां पे देखो बैरिंग सी है ये, उत्तर में बैरिंग सी, यहां से लेके दक्षिण में अंटार्कटिका तक, पूर्व में उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका के पश्चिमी तट से लेके पश्चिम में एशिया, ऑस्ट्रेलिया, इनके पूर्वी तटों तक इसका विस्तार है। दुनिया का सबसे बड़ा महासागर है। चलो तो कहता है प्रशांत महासागर टोटल अर्थ के एरिया के वन थर्ड पर फैला है, वन थर्ड पे। अगर इसको कहे कि पश्चिम से पूर्व कितना है, ये पश्चिम से पूर्व कितना है, कहते हैं सोलह हजार किलोमीटर की चौड़ाई है इसकी, और उत्तर में बेरिंग से लेके दक्षिण में अंटार्कटिका तक, ये लो, ये है आपका चौदह हजार आठ सौ अस्सी किलोमीटर। मतलब ये ये जो नॉर्थ साउथ है ये वाला, ये है चौदह हजार आठ सौ अस्सी किलोमीटर, और ये ये वाला जो है, ये वाला पूर्व से पश्चिम, ये है सोलह हजार, सोलह हजार किलोमीटर। देख रहा है कितना बड़ा है भाई, कितना विस्तृत है। पृथ्वी के वन थर्ड एरिया पे पैसिफिक ही है। ठीक है, आओ, एक एक विस्तृत त्रिभुज के आकार का है, मैंने आपको बताया ये ट्रायंगुलर शेप में है, तो ये आप देख सकते हैं टोटल पैसिफिक ओशन है, ये पूरा पैसिफिक ओशन है। बहुत सारे छोटे छोटे इसके अंदर आइलैंड्स है, Marshall Island, Micronesia, Solomon Island, Vanuatu, Fiji, Samoa, Kiribati है ना, कुक आइलैंड्स है, हवाई द्वीप समूह है, बहुत सारे ऐसे। तो एवरेज इसकी डेप्थ की बात करें तो साढ़े चार हजार मीटर गहरा है, साढ़े चार हजार। अब एक इसने बोला, इसने बोला इस यहां पे रॉकीज है, यहां पे रॉकीज है और यहां पे एंडीज है। अगर तट पर, अगर इसके पूर्वी तट पर वलित पर्वत श्रृंखलाएं है, इसलिए पूर्वी तट क्या होगा इसका, संकरा।
इसका पूर्वी तट क्या है? संकरा है, पूर्वी तट इसका संकरा है। फिर क्या कहता है, इसकी अब बाकी उच्चावची आकृति को देखो, कॉन्टिनेंटल शेल्फ, सबसे पहले बात करते हैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ। कहते हैं प्रशांत महासागर के पूर्व में और पश्चिमी तटों के सहारे काफी अंतर है। जो नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका है, है ना, यानी कि नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका का मतलब पैसिफिक का पूर्वी हिस्सा और एशिया ऑस्ट्रेलिया मतलब पैसिफिक का पश्चिमी। तो पहले कहता है प्रशांत महासागर का जो पश्चिमी तट है, यानी कि एशिया का पूर्वी तट और ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट के सहारे मग्न तट विस्तृत है, क्योंकि उधर रॉकी और एंडीज की तरह कोई विस्तृत पर्वतमाला नहीं है। ये देखो, इसकी बात कर रहे हैं। फिर कहता है प्रशांत के पूर्वी हिस्से में, यानी कि अमेरिका के पश्चिमी तट, चाहे उत्तर अमेरिका हो दक्षिणी अमेरिका, वहां पे पर्वतीय श्रृंखलाओं के कारण ये कम चौड़ा है और औसत चौड़ाई 80 किलोमीटर तक है। ये मैंने आपको कंसेप्ट पहले ही बता दिया। नेक्स्ट, विस्तृत मग्न तट पर बहुत सारे द्वीप मिलेंगे, Kuril, Japan, Philippines, Indonesia, New Zealand, कई आंतरिक और सीमांत सागर मिलेंगे, जैसे बेरिंग सी मैंने बताया था, उत्तर में बेरिंग सी से लेके दक्षिण में अंटार्कटिक तक ये विस्तृत है। ओकोस्टक सागर, जापान सागर, येलो सागर, चाइना सी, कोरल सी, ये सब के सब पैसिफिक के अंदर ही आपके मार्जिनल सीज है। नेक्स्ट, इसके अंदर भी कटक है भाई, प्रशांत महासागर पूर्वी प्रशांत कटक है ना, पूर्वी प्रशांत कटक जिसे अल्बाट्रॉस पठार के नाम से भी जाना जाता है, इसमें ये एक महत्वपूर्ण कटक है। इसी से ही 23 से 35 डिग्री दक्षिणी अक्षांश पे जैसे ही आप जाओगे, इसकी दो शाखाएं निकलती है, एक शाखा चिली की तरफ चली जाती है और दूसरी शाखा आइलैंड रिज के नाम से दक्षिण की ओर। तो इसकी कटके उतनी महत्वपूर्ण नहीं है, बस ये अल्बाट्रॉस पठार को याद रखना, ये पैसिफिक में है। तो ये देखो बेटा, आपको ये कितनी सारी कटके नजर आ रही है, नजर आ रही है क्या आपको ये सब? ये जो आपको नजर आ रहा है ना बेटा, ये उभरा उभरा ऐसे ऊपर की ओर आ रहा है, ये सब, ये सब के सब आपके रिजेस है, पैसिफिक के बॉटम में है ये। देख पा रहे हो आप इसको, ये सब दिख रहा है ना आपको, ये सब के सब बेटा पैसिफिक के अंदर है, समुद्र के अंदर। देख लो इसको और तसल्ली से देखो, और तसल्ली से देखो, बरखुदार, होशियार, समझदार।
चलो, दूसरा प्रमुख कटक न्यूजीलैंड रिज के नाम से है, जो सागर तल से 200 से 2000 मीटर गहरा है। ऑस्ट्रेलिया के ग्रेट बैरियर रीफ के नजदीक भी एक है क्वींसलैंड पठार, ये भी एक कटक है। उसके साथ ही मध्य प्रशांत महासागर में एक है, एक कटक है हवाइन उभार, जो कि 960 किलोमीटर चौड़ा है और 2640 किलोमीटर की लंबाई में फैला हुआ है, ये भी एक महत्वपूर्ण कटक है। फिर है द्रोणी। द्रोणी समझ गए ना, जैसे अटलांटिक ओशन को मिड अटलांटिक ने पूर्व और पश्चिम में बांटा और बाकी बहुत सारी ब्रांचेस ने उसके अंदर बहुत सारी द्रोणी बना दी। सेम इधर है, प्रशांत के अंदर भी विभिन्न आकार वाली द्रोणियां पाई जाती है। बनी कैसे? बहुत सारी कटकों जो निकली ब्रांचेस से, Philippine basin, Fiji basin, East Australian basin, southern Australian basin, Peru Chile basin, ये देख लो, ये देखो Peru basin, Chile basin, Guatemala basin, okay, बहुत सारे basin, North West Pacific basin, East Caroline basin, कितने बेसिन दिखाऊं भाई, है ना, बेसिन ही बेसिन भरे पड़े हैं, बहुत सारे बेसिन है इधर। Coral Sea basin, okay, Fiji basin, Tasman basin, South West Pacific basin. अब क्या बेसिन के नाम पे बच्चे की जान लोगे? ठीक है, समझ में आ गया आपको बेसिन क्या होता है। फिर इसने बोला इसके अंदर भी बहुत सारे डीप्स है, बहुत सारे गर्त है आपके पैसिफिक ओशन के अंदर भी। अब ये ध्यान रखना बेटा, ये बहुत ही प्यारी लाइन है, इस लाइन को, ये बड़ी प्यारी इंपॉर्टेंट लाइन है। यहां पे UPSC आपसे हो सकता है कभी कुछ पूछ ले। कहता है चाहे प्रशांत महासागर हो बेटा या अटलांटिक ओशन हो, इस इस बात को याद रखना, प्रशांत महासागर में गर्त जो ये आपके डीप्स की बात कर रहे हैं, कहता है या तो आइलैंड्स के द्वीपीय चाप के आसपास या पर्वतीय श्रृंखलाओं के समानांतर पाए जाते हैं। तो UPSC स्टेटमेंट लिख के देगा कि महासागरों के अंदर जो डीप्स है वो द्वीपीय चापों और पर्वत श्रृंखलाओं, द्वीपीय चापों के सहारे या पर्वत श्रृंखलाओं के समानांतर मिलते हैं, तो यस मिलते हैं। ओके, बहुत ही बढ़िया। एक सेकंड रुकना बेटा, एक सेकंड रुकना, एक सेकंड रुक जाइए।
तो पश्चिमी भागों में इन गर्तों की अधिकता मिलती है, जिसमें है एल्यूशियन डीप टस, इसके बेटा रेड कर दिया, इंपॉर्टेंट है इसका मतलब। जैसे उधर मैंने प्योर्टो रिको बताया था, इधर एल्यूशियन है, टस्करेरा, जापान, स्क्वायरर, फिलिपाइन गर्त, टोंगा, कर्माडेक गर्त, लेकिन ये मैरियाना भी याद रखना, तो ये पैसिफिक के अंदर है, एल्यूशियन, मेरियाना। नेक्स्ट, तो ये बहुत सारे ट्रेंचेस देख सकते हैं आप, फिलिपाइन ट्रेंच है, Mariana trench, Japan trench, Kuril trench, Aleutian trench. Aleutian तो कई बार भी पूछा है UPSC ने कि एल्यूशियन किधर है, पैसिफिक ओशन, नॉर्थ पैसिफिक में एल्यूशियन। ओके, ये टोंगा ट्रेंच आ गया, कर्माडेक ट्रेंच आ गया, ये मैंने आपको अल्बाट्रॉस पठार बताया ही था, इसी में है। अटाकामा ट्रेंच है यहाँ पे। Well done, well done. तो आज का session हम यही समाप्त करेंगे। बस ध्यान रखना, कल दोपहर, कल से मेरा इंटरनल सिक्योरिटी पे प्लस कोर्स आ रहा है, कल इवनिंग में सिक्स थर्टी पी एम। याद रखना इस कोर्स की टाइमिंग, इस कोर्स का जो टाइम है वो सिक्स थर्टी पी एम रहेगा बेटा, साढ़े छह बजे से रात के साढ़े आठ बजे तक ये मेरा session चलेगा। और यकीन मानिए इंटरनल सिक्योरिटी पे आपने इतना जबरदस्त अप्रोच और इतना जबरदस्त कंटेंट आपने ना कभी देखा था मेरी क्लास से, और क्लास ज्वाइन करने के बाद आपको समझ में आएगा, है ना, कि नवीन सवर, Naveen Tanwar सर की क्लास का क्या जबरदस्त लेवल है। तो कल एक नवंबर से ये कोर्स शुरू हो रहा है। आप में से जिस भी बच्चे को ज्वाइन करना है, NAVEEN1 मेरा रेफरल कोड लगा के इसको ज्वाइन कर सकते हो। ये देखिए एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी पे भी प्लस कोर्स है, रेफरल कोड रहेगा NAVEEN1। और जो बच्चे लोन के जरिए सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं उन बच्चों को मेरी विशेष सलाह है, लोन टीम से जब भी सब्सक्रिप्शन ले रहे हो मेरे रेफरल कोड से, तो उनको दृश्यम कर देना। दृश्यम मूवी याद है ना, उस दिन वहां गए थे, दो अक्टूबर को थे, बस में चढ़े थे, टिकट लिया था, ऐसे ही दस बार बोल देना, उनको भी समझ में आ गया कि गलती नहीं करनी उन्हें भी। तो NAVEEN1 रेफरल कोड लगा लेना। और geography ऑप्शनल चल रहा है, अगेन NAVEEN1 रेफरल कोड से आप इसको परचेज कर सकते हो। जबरदस्त है, हिंदी माध्यम में जबरदस्त कंटेंट, जबरदस्त क्लासेस, जबरदस्त अप्रोच चल रही है भाई, ये ज्वाइन कर सकते हो आप। और उसके साथ ही साथ ये मेरे अन्य कोर्सेज है, Special Classes पे आंसर राइटिंग है, एसे और art of answer writing, English compulsory. Plus course की डिटेल्स ये है, geography optional, internal security, environment and ecology और एथिक्स, ये सब मेरे प्लस कोर्स है, जाके देख सकते हैं। रेफरल कोड बस ध्यान रखना। कुछ फ्री क्लासेस है, डिजास्टर मैनेजमेंट, एसे राइटिंग, नैतिकता की अदालत। अनअकैडमी ऐप को डाउनलोड कीजिए, वहां पे जाके आप इसको फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं। और मैं बार बार कह रहा हूं, जो बच्चे बिल्कुल शुरुआत कर रहे हैं एसे राइटिंग की, ये मेरे बिल्कुल बेसिक क्लासेस है, बेसिक क्लासेस है। आप इनको देख के एसे राइटिंग क्या है, कैसे करनी है, वो सीख सकते हैं। और ये लास्ट माइल प्रोग्राम उन बच्चे के लिए है जिन्होंने 2022 का मेंस दिया है और इंटरव्यू की तैयारी करनी है, तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा ये। Depth analysis, mock interview, performance evaluation, top bureaucrats, educators, professors होंगे इसमें, आपके मॉक लिए जाएंगे, आपकी पर्सनैलिटी में सुधार किया जाएगा। जबरदस्त ये आपके लिए फीचर है अनअकैडमी का, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। और ये डाउट ब्राउज फीचर है अनअकैडमी का UPSC CSC जीएस कैटेगरी में। आप जैसे ही ऐप पे जाओ या वेब पे जाओ, पास्ट एग्जाम और प्रीवियस एग्जाम सेक्शन में जाके आप वहां पे मुख्य परीक्षा के पेपर का फ्री ऑफ कॉस्ट एनालिसिस देख सकते हो, सॉल्यूशन देख सकते हो। तो आज का सेशन यही समाप्त करते हैं और कल वापस मिलेंगे। कल सुबह नौ बजे ऑप्शनल की क्लास में, दोपहर दो बजे oceanography की क्लास में और कल इवनिंग साढ़े छह बजे मिलेंगे इंटरनल सिक्योरिटी की क्लास में। सेशन को लाइक और शेयर जरूर करना। Bye bye, take care.